जय श्री राम। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि वृश्चिक राशि वालों के लिए साल 2022 कैसा रहने वाला है। इस वर्ष मुख्य और बड़े ग्रह बृहस्पति, शनि और राहु केतु का गोचर आपके लिए किस प्रकार का रहेगा, साथ ही साथ जब जब वे ग्रह वक्री और मार्गीय अवस्था में होंगे तो उनका आपके ऊपर क्या प्रभाव पड़ने वाला है, उसके बारे में यहाँ विस्तार से हम चर्चा करने वाले हैं। आज के इस वीडियो में हम आपसे विशेष रूप पे चर्चा करेंगे साल 2022 में स्वास्थ्य और सम्मान को लेकर, धन और आमदनी को लेकर, मकान, व्यवसाय या नौकरी, शिक्षा, संतान, भाग्य, विवाह और वैवाहिक जीवन और विदेश यात्रा से संबंधित भी अगर योग होंगे तो वो भी आपको बताए जाएंगे। तो वीडियो की शुरुआत करने से पहले मैं आपको यह बता देता हूं कि यह वीडियो चंद्र राशि के आधार पर आधारित है, यानी आपकी कुंडली में यदि चंद्रमा 8 नंबर में बैठे हुए हैं या आपका बोलता नाम वृश्चिक राशि के आधार पर है तो यह वीडियो आपके लिए है। आप इसको सुन सकते हैं और इस वर्ष होने वाली घटनाओं से सतर्क और सावधान पहले से हो सकते हैं कि आपके लिए क्या अच्छा है और क्या बुरा है। आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे कि जीवन के मुख्य पहलू, खास तौर पर आपकी प्रोफेशनल लाइफ हो, चाहे आपकी शिक्षा हो, चाहे आपका वैवाहिक जीवन हो, उनके ऊपर गोचरीय प्रभाव, खास तौर पर शनि और बृहस्पति, शनि बृहस्पति का दोहरा गोचर और राहु केतु का राशि परिवर्तन भी इसी वर्ष होगा, क्योंकि अप्रैल का महीना इस वर्ष बहुत खास है। उसमें बृहस्पति, शनि और राहु केतु जैसे तीन ग्रह राशि परिवर्तन कर जाएंगे। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले आपको मैं बताऊं कि आपकी सामने जो स्क्रीन है, स्क्रीन के ऊपर आपको जो डिस्प्ले हो रहा है यह 1 जनवरी 2022 का गोचर है। जिस प्रकार से वर्ष कुंडली में हम जन्मदिन के आसपास का दिन लेते हैं या कोई बच्चा पैदा होता है तो उसका date of birth time place लेते हैं, उसी तरीके से मैंने यहाँ वर्ष प्रवेश यानी 1 जनवरी 2022 का गोचर आपके सामने लिया है। उससे हम प्लेनेटरी पोजीशन देख रहे हैं कि आपकी राशि में सबसे अच्छी बात है, राशि के लॉर्ड मंगल इस वर्ष आपकी ही राशि में दिखाई देंगे। महीने की शुरुआत में एक स्ट्रॉन्ग कॉम्बिनेशन यहाँ मंगल ने केतु के साथ बैठकर दिया है। वहीं राशि से दूसरे घर में सूर्य और शुक्र की युति है। राशि से तीसरे घर में शनिदेव बुध के साथ विराजमान है, तो राशि से चौथे घर में बृहस्पति कुंभ राशि में विराजमान होकर चल रहे हैं। राहु सप्तम भाव में शुक्र की राशि में है, उच्चस्थ है। इस वर्ष लगभग लगभग अगर देखें तो अप्रैल के महीने तक जो प्लेनेटरी पोजीशंस है वो एक राहु केतु के अक्ष पे सभी ग्रहों को लाती है, जिसको कलयुगी ज्योतिष में कालसर्प दोष या योग के नाम से जाना गया है। मैं इसके बारे में किसी भी प्रकार की व्याख्या नहीं करता हूं, क्योंकि मैं इस दोष को ना तो मानता हूं और ना ही इनसे कोई जीवन में प्रभाव पड़ता है। उसके लिए भी हम विशेष रूप से कभी चर्चा करेंगे, लेकिन उससे घबराना नहीं चाहिए। चलिए सबसे पहले मैं आपको जानकारी दे दूं, वृश्चिक राशि एक काल पुरुष की आठ नंबर की राशि है, जहां से हम गोपनीयता, छुपावट, शत्रुओं को लंबे समय तक याद रखना, समय आने पर बदला लेना, छुप कर रहता है और मौका आने पर वार करता है। ऐसा व्यक्ति अपने भीतर बहुत ज़्यादा गहराई लेकर रखता है, बहुत ज़्यादा छुपावट लेकर रखता है, बातों को स्मरण रखता है, याद रखता है कि किसी ने मेरे साथ अच्छा करा, किसी ने मेरे साथ बुरा करा, उन सब की गहराई, उन सब की जानकारी ऐसे लोग अपने स्वभाव में रखते हैं, क्योंकि वृश्चिक राशि गहराई की राशि भी है, जल तत्व राशि भी है। वृश्चिक मतलब बिच्छू, छुपकर अपने स्वभाव के अनुसार किसी भी बात को देखना, याद रखना और बाद में उसका बदला लेना ऐसे लोगों के स्वभाव में देखा जाता है। तो वृश्चिक राशि एक गोपनीयता की साधना और साधक की राशि भी कहलाती है। ऐसे लोग मंगल के स्वभाव वाले यानी हिम्मती तो होते ही हैं, काम के अंदर लगातार निरंतर रूप से लगे रहने के कारण अपने जीवन में किसी न किसी स्तर पर सफलता प्राप्त कर ही लेते हैं। तो ये तो थी एक राशि से संबंधित गुण जो आपके भीतर देखे जाते हैं कि वृश्चिक राशि वाले इस प्रकार के लोग होते हैं जीवन में। अब बात करते हैं जीवन के मुख्य पहलुओं के बारे में। तो सबसे पहले मैं स्वास्थ्य और मान सम्मान को लेकर यहाँ चर्चा करना चाहूँगा। स्वास्थ्य, मान सम्मान हमेशा से राशि राशि के मालिक, लगन लग्नेश, इन सबसे देखा जाता है। वर्ष की शुरुआत में मंगल स्वराशि के होकर केतु के साथ इस प्रकार का इंडिकेशन देते हैं कि इस वर्ष आपके भीतर इम्यून सिस्टम बेहतर रहेगा, इस वर्ष आपके भीतर ऊर्जाएं अच्छी रहेंगी, इस वर्ष आप और अधिक ऊर्जा के से अपने जीवन में अपने काम को आगे बढ़ाने की इच्छाएं रखेंगे, मेहनत से अपने कार्य में आगे चलेंगे। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से ये कॉम्बिनेशन अच्छा है। आप स्वयं इतने सजग हो जाएंगे कि आप अपने जीवन में अपने स्वास्थ्य को लेकर सचेत रहेंगे। उसको योगा से, प्राणायाम से, एक्सरसाइज से, वर्कआउट से, क्योंकि मंगल इन सब का प्रतिनिधित्व करता है कि बॉडी के अंदर ऊर्जा की कमी ना हो जाए, बॉडी के अंदर ब्लड सर्कुलेशन ठीक रहे, ये क्योंकि मंगल को मज्जा, मांस, रक्त इनका भी कारक कहा जाता है। तो उस लिहाज से ये कॉम्बिनेशन अच्छा है। स्वास्थ्य के नज़रिए से, मान सम्मान के नज़रिए से मुझे कोई भी प्रॉब्लम नज़र नहीं आती। साथ ही साथ इसके ऊपर किसी भी अन्य अशुभ ग्रह का प्रभाव या दृष्टि भी नहीं पड़ती दिखाई दे रही है, यानी आपकी राशि का मालिक राशि में है, बहुत अच्छी स्थिति में है। ये मंगल है, ये मंगल ग्रह वृश्चिक राशि के उदय को लेकर इस वर्ष आपके सामने आया हुआ है। एक स्थिति ऐसी आएगी जब मंगल मकर राशि, कुंभ राशि और मीन राशि के अंदर भ्रमण करेंगे। ये समय आपके कार्यक्षेत्र के लिए बहुत अच्छा होगा। वो समय लगभग आप ये समझ सकते हैं जब मकर राशि में मंगल होंगे तो 26 फरवरी से 7 अप्रैल, 7 अप्रैल से 17 मई तक कुंभ राशि में रहेंगे और 17 मई से 27 जून तक यह प्लेनेट मीन राशि यानी आपकी राशि से तीसरे, चौथे और पाँचवें में भ्रमण करेगा। यानी कॉम्बिनेशंस आपकी राशि से बेहतर हैं। मंगल आगामी समय में मुझे नहीं लगता कि ये वर्ष भर आपको किसी प्रकार की तंगी या परेशानी देने वाले हैं। एक स्थिति ऐसी आएगी जब मंगल मिथुन राशि में ट्रांजिट करेंगे। मिथुन राशि आपकी राशि से अष्टम और शत्रु की राशि होगी। इसमें लगभग 16 अक्टूबर से 13 नवंबर का समय आपके स्वास्थ्य के लिए कुछ चिंता दर्शा सकता है। उसमें विशेष समय पर आपको थोड़ा अपना ध्यान रखना होगा। बाकी स्वास्थ्य, मन सम्मान के नज़रिए से ये कॉम्बिनेशन अच्छा है। अब मैं बात करूंगा धन, आमदनी, पैसा और इनके प्रमुख कारक बृहस्पति के बारे में। देखिए, आपकी राशि के अनुसार दो जगह से धन की स्थिति को देखना अनिवार्य है। पहला, दूसरा भाव। राशि से दूसरे भाव से हम धन देखते हैं, कुटुंब का धन देखते हैं, आपकी बोलचाल, आपके व्यवहार के कारण कमाया हुआ धन देखते हैं, क्योंकि यह बोलचाल का भाव है और जिसकी बोलचाल अच्छी है इसका मतलब है कुछ ना कुछ उसके लिए बेहतरी जीवन में है कि हाँ, वह व्यक्ति अपने जीवन में अपनी वाणी, अपनी जिह्वा के द्वारा सामने वाले व्यक्ति विशेष को प्रभावित कर सकता है और लाभ ले सकता है। दूसरे घर के मालिक हैं बृहस्पति। कहाँ चल रहे हैं? राशि से चौथे घर में सौम्य अवस्था में चल रहे हैं, यानी एक शुभ ग्रह के केंद्र में चलना बृहस्पति के लिए अच्छा होता है, क्योंकि धन भाव का मालिक केंद्र में चल रहा है। इसका मतलब धन आगमन के स्रोत आने वाले समय में बढ़ते दिखाई दे रहे हैं। बृहस्पति का संबंध चौथे घर से बैठ के दशम भाव पर आ रहा है। इसका मतलब वाणी, चौथा घर यानी सुख और धन, इनका संयोग बना और उनसे आप कम, कर्म भाव पर दृष्टि दे रहे हैं। इसका मतलब प्रोफेशनल लाइफ के लिए भी ये कॉम्बिनेशन अच्छा है कि कर्म करेंगे पैसा कमाएंगे, वह योग यहाँ साफ तौर पर दर्शित हो रहा है। अब आप देखिएगा कि दूसरे घर से संबंधित स्थितियाँ अच्छी हुई, वहीं दूसरे घर के मालिक और कारक बृहस्पति भी अच्छी अवस्था में हैं। वहीं एकादश भाव जहाँ से मैं सोर्स ऑफ इनकम यानी आपका पैसे को भी देखता हूँ, यानी ये वो पैसा है जो कर्म से पैसा कमाया जाता है, प्रोफेशनल लाइफ से पैसा कमाया जाता है, क्योंकि यह दशम से द्वितीय है इसीलिए।
दशम से द्वितीय बुध हैं। किसके साथ बैठे हैं? शनि के साथ बैठे हुए हैं तीसरे घर के अंदर। लाभ प्राप्ति के लिए एफर्ट्स करने पड़ेंगे, धन कमाने के लिए संघर्ष होगा। ये राशि से तीसरे में है तो आपके द्वारा किया गया संघर्ष सफल होगा, क्योंकि उसके अंदर तीसरे के स्वामी शनि भी बैठे हुए हैं। जब बुध जैसा एकादश का प्लेनेट राशि से तीसरे घर के अंदर संयोग बना रहा हो तो इसको कहते हैं परिवर्तन के द्वारा लाभ लेने का योग। राशि परिवर्तन, सॉरी स्थान परिवर्तन, स्थान परिवर्तन से लाभ, यात्राओं से लाभ, तबादले से लाभ, ट्रांसफर से लाभ, ऐसे योग बना रहा है आपका बुध। तो लाभ के दृष्टिकोण से ये कॉम्बिनेशन खराब नहीं है। आय के दोनों घर मजबूत अवस्था में मजबूत ग्रहों की युति और दृष्टि के साथ चल रहे हैं। अब मैं बात करूंगा आपसे पंचम भाव, पंचमेश और कारक बुध और बृहस्पति की। बुध पंचम भाव का कारक इसलिए लिया जाता है क्योंकि बुध को एजुकेशन से जोड़ा जाता है। पंचम भाव का कारक बृहस्पति इसलिए लिया जाता है क्योंकि वहाँ से हम संतान को देखते हैं। अब आपके पंचम भाव का मालिक बृहस्पति है जो केंद्र में भ्रमण कर रहा है, यानी इस वर्ष शिक्षा के अच्छे संकेत होंगे, इस वर्ष संतान प्राप्ति के संकेत होंगे। यह स्थिति शिक्षा और संतान के नज़रिए से अच्छी नज़र आ रही है। कारक बुध राशि से तीसरे में तृतीय शनि के साथ हैं। शिक्षा के लिए दूरी रखना, शिक्षा के लिए दूर स्थान पर जाना, स्थान परिवर्तन करना, अन्य स्थानों पर जाकर भ्रमण करना भी ऐसे ही योगों के कारण संभव दिखाई देता है। यह कॉम्बिनेशन आपके लिए बेहतर है क्योंकि इसने शुरुआती तौर पर अच्छे इंडिकेशंस दिए। तेरह अप्रैल 2022 को बृहस्पति कुंभ राशि से निकलेंगे और कुंभ राशि से निकलकर यह प्लेनेट राशि से पंचम में भ्रमण कर जाएंगे। इसका मतलब है पंचमेश पंचम में आया, शिक्षा के लिए अच्छा, बुद्धि के लिए अच्छा, योजनाओं के द्वारा धन कमाने के लिए अच्छा। संतान प्राप्ति के योग बृहस्पति उस समय बनाएगा। संतान ना होना कंसीव हो जाएगा, यानी संतान नहीं हो रही है तो कंसीव होने की संभावनाएं बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगी। यह योग आपको जीवन में तरक्की देगा, आत्मिक शांति, आत्मिक उन्नति कराएगा। आध्यात्मिक उन्नति कराने के लिए भी बृहस्पति का पंचम में जाना अच्छा माना जाता है। जब बृहस्पति पंचम में बैठेंगे तो पंचम भाव से बैठकर इनकी नवम, एकादश और राशि विशेष पर दृष्टि होगी। नवम भाग्य में तीव्रता लाना, भाग्य के अंदर उजागरता करना, भाग्य को आगे बढ़ाना, ऐसा हम कह सकते हैं।
या ये कहिएगा पंचम से बृहस्पति का नाइन्थ हाउस पे कनेक्शन, धर्म, धार्मिक यात्राएं, धर्म के प्रति आस्था बढ़ाने का भी एक कॉम्बिनेशन ये होगा। बृहस्पति का एकादश से संबंध लाभ के अवसर लगातार किसी न किसी माध्यम से आपके जीवन में बने रहेंगे। तो बृहस्पति की राशि के ऊपर दृष्टि होना मान सम्मान और अच्छे स्वास्थ्य के प्रति इंडिकेशन कर रहा है। तो बृहस्पति यहाँ धन कारक के हिसाब से अच्छे हैं, शिक्षा के हिसाब से अच्छे हैं, संतान से सहयोग दिलाना, संतान प्राप्ति कराना, कंसीव कराना, इन सब के लिए बहुत बेहतर कॉम्बिनेशन यहाँ बनता दिखाई दे रहा है। तो उस लिहाज से कॉम्बिनेशन अच्छा है। अब मैं बात करूंगा चतुर्थ भाव चतुर्थेश यानी मकान और सुख साधन की। देखिए, वर्ष के शुरुआत में बृहस्पति जैसे सौम्य ग्रह, शुभ ग्रह आपकी राशि से चौथे घर में भ्रमण कर रहे हैं। इसका मतलब है चौथे घर के ऊपर शुभ प्रभाव। जब शुभ प्रभाव आएगा तो ज़रूर कोई ना कोई घटना घटने के लिए तैयार है। ज़रूर कोई ना कोई घटना वर्ष के शुरुआत में इंडिकेशंस देती है, क्योंकि मंगल भी उसको दृष्टि दे रहे हैं। तो किसी प्रकार का कंस्ट्रक्शन, रिनोवेशन, कोई प्लॉट, कोई भूमि, जमीन जायदाद परचेज करना भी 2022 में साफ तौर पर दर्शित हो रहा है। अब शनिदेव यहाँ तीसरे और चौथे घर के मालिक हैं। चौथा घर भूमि जमीन जायदाद के लिए जाना जाता है, बृहस्पति ने तो उसके लिए इंडिकेशंस दिया। शनि लगभग लगभग 29 अप्रैल 2022 तक तीसरे ही भाव में भ्रमण करेंगे मार्गी अवस्था में। अब शनि तृतीय शो के तीसरे घर में है, यानी चतुर्थेश का अपने से द्वादश में होना, इसको ऐसा भी कह सकते हैं कि तीसरे का मालिक तीसरे में है तो साहस, योजनाएं, वृद्धि इनके लिए बेहतर माना जाता है। वहीं राशि से चौथे का मालिक भी शनि अपने से द्वादश में बैठा है, इसका मतलब जरूर प्रॉपर्टी से संबंधित कोई इन्वेस्टमेंट, कोई काम इस वर्ष बनता दिखाई दे रहा है, क्योंकि प्लेनेट अपने से चौथे द्वादश में गया हुआ है। अब आप एक चीज़ नोटिस करिएगा कि बृहस्पति और शनि दोनों अप्रैल के महीने तक द्वादश भाव पर दृष्टि देंगे। बृहस्पति चौथे घर से बैठ के अपनी नौवीं दृष्टि द्वादश भाव पर देंगे, तो वहीं शनि भी अपनी द्वादश भाव पर दृष्टि, दशम दृष्टि डालेंगे। ट्वेल्थ हाउस एक्टिवेट हुआ, ट्वेल्थ हाउस के ऊपर डबल ट्रांजिट आया, इसका मतलब है कुछ ना कुछ बाहर से जुड़कर भी काम होने वाला है। दूरी, यात्रा, परिवर्तन, स्थान परिवर्तन, ट्रांसफ़र होना भी इसी कॉम्बिनेशंस के कारण देखा जाता है। द्वादश भाव के ऊपर होना किसी न किसी प्रकार की बाहर के रूप में जुड़कर, क्योंकि ये इन्वेस्टमेंट का हाउस है, हो सकता है आप कोई घर से दूर कहीं प्रॉपर्टी परचेस कर लें, कोई मकान ले लें, कोई फ्लैट ले लें, कोई ऐसा इन्वेस्टमेंट कर दें जिससे आपको भविष्य में लाभ हो, या कोई विदेश यात्रा का योग भी इसी कॉम्बिनेशन से बनता दिखाई देता है। तो बृहस्पति शनि का दोहरा गोचर वहाँ दिखता है। ये कॉम्बिनेशन विदेश यात्रा, विदेश से जुड़ने के लिए बहुत ज़्यादा अहम भूमिकाएं रखता है।
तो शनि की स्थिति के बारे में थोड़ा और बात करते हैं कि शनिदेव 29 अप्रैल 2022 को यहाँ से ट्रांजिट करके मकर राशि में आ जाएंगे, सॉरी कुंभ राशि में आ जाएंगे। मकर से कुंभ में इनका गोचर राशि से चौथे में होगा, चतुर्थेश चौथे ही घर में होंगे, यानी फिर से ये भूमि जमीन जायदाद प्रॉपर्टी के लिए अच्छा योग है। लेकिन शनिदेव ज़्यादा समय तक इस राशि में भ्रमण नहीं करेंगे। शनिदेव 12 जुलाई 2022 को इस राशि में भ्रमण करते हुए वक्री हो जाएंगे। प्लेनेट का वक्री होना उसके अंदर एक एक्स्ट्रा बल देता है, जिसको हम षडबल में चेष्टा बल के नाम से जानते हैं। तो चेष्टा बली शनि होंगे उस दौरान, आपके लिए मजबूत होंगे, ये कॉम्बिनेशन प्रबल होगा। और 12 जुलाई के बाद लगभग जुलाई के अंत तक जाते जाते ये प्लेनेट फिर से कुंभ से निकल के मकर के अंदर पहुंच जाएंगे और वर्ष के अंत तक भी शनिदेव मकर राशि में ही रहेंगे। अब एक प्लेनेट पहले कुंभ मकर में थे, फिर वो कुंभ में आ गए। कुंभ में कुछ समय तक रहे, वक्री हो गए, वक्री होके पीछे चले और पिछले भाव में एंट्री कर गए। ये दोनों भाव को अगर मैं मैचिंग करूं तो तीसरा भाव एफर्ट, संघर्ष इनके लिए जाना जाता है। व्यक्ति सहजता से अपने जीवन में कार्य करता है, व्यक्ति अपने जीवन में पूरी मेहनत के तरह लगा होता है। तीसरे घर यानी अपने आप कुछ क्रिएटिविटी करता है, कुछ नया खोज निकालता है और उसके प्रति मेहनत करके अपने आप को आगे बढ़ाता है। वहीं शनि की जब स्थिति तीसरे घर के अंदर देखी जाती है तो ये द्वादश भाव पर एक्टिवेशन है। कुछ समय के लिए ये कुंभ में होंगे, लेकिन फिर से ट्वेल्थ हाउस से कनेक्शन बनाएंगे, यानी लगातार शनि का बारहवें घर से जुड़ना। शनि क्या है? कर्म कारक, बाहर के लोगों से जुड़कर आपसे फ़ायदा दिलाएंगे। आप भले ही अपने स्थान पर बैठ के कार्य करते हैं, लेकिन इसको कहते हैं दूर दूर के क्लाइंट्स से संपर्क होना। अब कोई वकीला वकालत के क्षेत्र में है, कोई ज्योतिष के क्षेत्र में है, कोई कर्मकांड के क्षेत्र में है, कोई डॉक्टर है, कोई फिलोसफर है, किसी भी तरीके का आपका काम है, लेकिन अवश्य ही आपसे ऐसे लोग जुड़ने वाले हैं जो दूर स्थानों से आपसे जुड़ेंगे, चाहे वो टेलीफोनिक कंसल्टेंसी करें, चाहे इंटरनेट के माध्यम से, ईमेल के माध्यम से जुड़ें, लेकिन आपके लिए ये एक अच्छा ही योग है। इस वक्री शनि को मैं कोई ख़राब योग नहीं कहता, क्योंकि शास्त्र हमेशा ये कहता है राशि से तीसरे में गया हुआ अशुभ ग्रह अच्छा होता है, और ये तो और प्रबल होगा क्योंकि ये यहाँ वक्री हो जाएगा, अलग से चेष्टा बल लेकर जाएगा। तो ये तो था एक कॉम्बिनेशंस इन प्लेनेटों का। आप दशम भाव को देखिएगा, मैं आपके प्रोफेशनल लाइफ, व्यवसाय, नौकरी के बारे में यहाँ बात करना चाहूँगा कि दशम भाव से हम आपके अपने कर्म, अपनी प्रोफेशनल लाइफ को देखते हैं। हम क्या कर्म करते हैं रोजाना, वह दशम भाव से होता है। उसके अंदर एक, एक हिस्सा है प्रोफेशनल लाइफ कि हम घर से अपने दिनचर्या को निपटाने के बाद काम करने भी तो जाते हैं, दूसरे के यहाँ नौकरी करने या अपना व्यवसाय करने भी तो जाते हैं, तो वह दशम भाव से देखा जाता है। दशम भाव का मालिक सूर्य गया हुआ है अपने से पंचम यानी धन स्थान पे, और धन स्थान का मालिक बृहस्पति वापस देखता है दशम भाव को। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि ये जो कॉम्बिनेशन है यह आपके लिए एक बेहतरी को लेकर आ रहा है। वह बेहतरी क्या है कि आपकी प्रोफेशनल लाइफ धन भाव से जुड़ गई, यानी इंडिकेशन आया वर्ष के शुरुआत में कि प्रोफेशनली ये वर्ष अच्छा है, प्रोफेशनली ये वर्ष धन देगा। कैसे धन देगा? बोलचाल से। अगर आपका कोई भी ऐसा कार्य है जिसमें आपका बहुत ज़्यादा बोलने का काम है, लोगों को गाइडेंस देने का काम है, बहुत ज़्यादा समझाने का काम है, पढ़ाने का काम है, सलाह देने का काम है, तो यह वर्ष आपके लिए उन्नति वाला है। क्योंकि इस वर्ष सूर्य ने बृहस्पति की राशि में बैठ के बृहस्पति से संयोग बनाकर और बृहस्पति ने दशम भाव पर दृष्टि देकर इस बात की तरफ इशारा कर दिया कि भाई ये जो कॉम्बिनेशन है ये आपके लिए बेहतर है, प्रोफेशनली अच्छा है। चाहे आप नौकरी के फील्ड में हो, चाहे आप व्यापार के फील्ड में हो, आपके लिए गोचरवश स्थितियां बेहतर हैं। कुंडली में दशा ही बहुत ख़राब चल रही है तो गोचर भी क्या करेगा, लेकिन हाँ दशा अच्छी है तो समझ लीजिएगा गोचर आपके लिए बेहतर है, अच्छा रहेगा। राहु और केतु के बारे में बात करते हैं। देखिए राहु केतु अभी तक आपकी राशि और राशि से सप्तम पे ट्रांजिट कर रहे हैं। राशि राशि से सप्तम पे ट्रांजिट करना बहुत सारी चीज़ें देता है। अगर ये डिस्टर्बेंस इन माइंड देता है, हेल्थ इश्यूज देता है, चिड़चिड़ाहट देता है, लेकिन काम में लगे रहने की प्रवृत्ति भी देता है, व्यक्ति को साहस भी देता है, व्यक्ति लगा रहता है किसी ना किसी वजह से। साथ ही साथ राहु केतु का संबंध जब राशि और सप्तम से हो जाता है तो इसको हम कहते हैं यह कॉम्बिनेशन कुछ लोगों के लिए फलित हुआ विवाह कराने के लिए, विवाह से संबंधित स्थितियों के लिए ये अच्छा माना जाता है। क्योंकि सप्तम भाव में राहु है, इसलिए मैं यहाँ विवाह और विवाह से संबंधित बात भी आपसे यहाँ करूँगा कि देखिए राहु का सप्तम भाव में जाना शुक्र की राशि में होना है और शुक्र वर्ष की शुरुआत में धनु राशि में दूसरे घर में दशवें सूर्य के साथ गोचर कर रहे हैं। अगर पोजीशन के हिसाब से मानूं तो प्लेनेट अपने से आठवें में गया ही अच्छा कॉम्बिनेशन नहीं माना जाता। अगर मैं दस, चौथे घर दश, सप्तम भाव के ऊपर दोहरे गोचर के बारे में बात करता हूं तो वह भी कॉम्बिनेशन मुझे अच्छा नहीं मिला, क्योंकि इस वर्ष ना तो बृहस्पति और ना शनि आपकी राशि से सप्तम भाव के ऊपर ट्रांजिट नहीं करेंगे, ना दृष्टि से ना युति से। तो ये दोनों ही कॉम्बिनेशन आपके लिए अच्छे नहीं दिखाई दे रहे हैं। जब शनि और बृहस्पति दोनों ही ग्रह सप्तम भाव से गोचर में किसी भी प्रकार का संबंध ना बनाएं तो यह जरूरी नहीं है कि विवाह नहीं होगा, उस दौरान विवाह होगा, लेकिन गोचर अपना रोल पूर्ण तरीके से अदा नहीं कर पाएगा। इसका मतलब है, मान लो आपको सप्तम भाव से संबंधित महादशा दो ढाई वर्ष की अगर चल रही है तो क्या समझेंगे, जब तक गोचर नहीं आएगा तब तक विवाह नहीं होगा। तो समझ लीजिए 2022 में आपका गोचर नहीं आने वाला है, लेकिन जब 2023 आएगी तो यह गोचर आपके लिए आ जाएगा और उस समय दशा भी चल रही होगी तो आपका विवाह हो जाएगा। उस तरीके की स्थितियों के लिए यह कॉम्बिनेशन थोड़ा सा डिले दिखा रहा है, यानी कह सकते हैं जब तक दोहरा गोचर बृहस्पति और शनि का आशीर्वाद किसी भी भाव विशेष को नहीं मिलता, उस भाव से संबंधित फल अच्छे नहीं प्राप्त होते हैं। वही विवाह से संबंधित है कि विवाह के लिए गुरु शनि का आशीर्वाद बहुत ज़्यादा जरूरी है। मैरिड लाइफ को लेकर प्रॉब्लम्स की बात करें तो किसी प्रकार की कोई बड़ी प्रॉब्लम, बड़ी समस्या मुझे इस वर्ष नहीं दिखाई दे रही है। अब राहु और केतु 12 अप्रैल 2022 को राशि परिवर्तन करेंगे। राशि परिवर्तन करने के बाद राहु केतु आपकी राशि से द्वादश और छठे घर के अंदर प्रवेश करेंगे। देखिए, बारहवां घर और छठा घर जब जब राहु केतु के एक्सेस में आता है तो राहु केतु स्वभाव से तो अशुभ हैं, स्वभाव से मैलेफिक हैं, और ये जो दोनों भाव हैं ये अपने आप में एक अच्छे भाव नहीं कहलाते। अगर हम छठे घर की बात करें तो ये रोग, ऋण, रिपु, परेशानी, झंझट के लिए माना जाता है। तो वहीं द्वादश भाव expenditure, investment, hospitalisations, doctors, doctor की दवाएं, इन पर खर्च होना, इन सब के लिए दिखाता है। तो सबसे पहले आप राहु को देखिएगा। राहु छठे घर में मंगल की राशि में शत्रुहंता योग बनाता है। वो इसीलिए है क्योंकि मंगल सेनापति हैं, मंगल अग्निकारक ग्रह है, राहु निर्भीक और साहसी प्लेनेट है। जब ये मंगल के साथ युति करता है तो ये प्लेनेट परिस्थितियों से घबराता नहीं है, ये व्यक्ति विशेष से भी नहीं घबराता, ये परिस्थितियों से भी नहीं घबराएगा और आपको जीवन में सफलता की तरफ धकेलेगा, या इसको कह सकते हैं व्यक्ति को प्रेरणा देता है ये प्लेनेट कि आप बिल्कुल भी घबराएं नहीं, हम आपके साथ हैं, साहस दे रहा है ये प्लेनेट। लेकिन सिक्स्थ हाउस में राहु आए और व्यक्ति को हेल्थ इश्यूज ना आए, ऐसा हो ही नहीं सकता, क्योंकि छठा घर रोग के नाम से विशेष रूप से जाना जाता है। तो छठे घर में अगर प्लेनेट बैठेगा तो थोड़े बहुत हेल्थ इश्यूज तो आपको देगा, लेकिन यहाँ से कोई बड़ी परेशानी नहीं दिखती। कहते हैं मेष राशि में राहु का ट्रांजिट माइग्रेन से संबंधित, सिर दर्द से संबंधित समस्याएं देता है। यह राशि से छठा घर है, तो अगर हम मेष राशि को आपके सिर यानी हेड का प्रतिनिधित्व करते हैं तो राशि से छठे को हम पेट की पीड़ा भी बताते हैं। यहाँ से हम छोटी आंत बड़ी आंत को देखते हैं तो उनसे संबंधित कोई तकलीफ राहु दे सकता है। लेकिन अगर पॉजिटिव एस्पेक्ट में बारे में बात करें तो राहु एक पॉजिटिव ग्रह है जो अच्छा ही है।
अब केतु द्वादश में है, राशि से द्वादश में केतु हो, सबसे पहले ख्याल किस चीज़ का रखना है? अपने खान पान और अपनी दिनचर्या का, क्योंकि ये कॉम्बिनेशन आपकी लाइफ स्टाइल को बिगाड़ सकता है। ये कॉम्बिनेशंस आपके खराब खान पान के कारण आपको बीमार कर सकता है। मुख से संबंधित रोग, आंखों से संबंधित तकलीफ होना भी इसी कॉम्बिनेशन में देखा जाता है। आय से अधिक खर्च होना, बीमारियों पर खर्च होना, किसी न किसी कारण से लगातार पैसे का खर्च होते रहना भी इसी कॉम्बिनेशन में होता है। क्योंकि आप देखिएगा कि शनि भी लगभग लगभग 10 महीने तक अगर दो वर्ष 2022 में देखें तो द्वादश भाव पर ही दृष्टि जमाए होंगे। द्वादश भाव में केतु, केतु के ऊपर शनि की दृष्टि, twelfth house, expenditure, investment, health issues, doctor के यहाँ आना जाना, पैसा लगाना, बीमारी पे पैसा खर्च होना, मेडिसिन खाना, ये सब कुछ ट्वेल्थ हाउस से रिलेटेड केतु से आता है। ये शुक्र की राशि में है और ये ट्वेल्थ हाउस इन्वेस्टमेंट का है। तो ये राशि के लिए देखें तो शुक्र मित्र नहीं होते। मंगल तो फिर भी ठीक है क्योंकि आपकी राशि वृश्चिक है, लेकिन राशि से द्वादश, राशि से बारहवें घर के मालिक भी तो शुक्र हैं और वह शुक्र आपकी राशि से मित्रता नहीं रखता, इसलिए वहाँ पर गया हुआ केतु आपके लिए अच्छे इंडिकेशन नहीं लाता। उसके ऊपर एक शनि जैसी दृष्टि भी लगातार पड़ रही है, वह भी स्वभाव से अशुभ हैं। इसका मतलब है कोई शुभ प्रभाव केतु के ऊपर नहीं। केतु यहाँ शुक्र की राशि में शनि से दृष्ट, इसलिए ये राहु केतु का परिवर्तन जब 12 अप्रैल के बाद आपकी राशि में आएगा तो सबसे ज़्यादा चिंता का विषय स्वास्थ्य को लेकर आता है। वर्ष की शुरुआत जितनी बेहतर स्वास्थ्य को दिखाती है तो बाद में यह स्थिति स्वास्थ्य के अंदर गड़बड़ी भी दिखा रही है। अब इन सब चीज़ों को आपको अपनी दिनचर्या से परफेक्ट करना होगा। अपनी नॉलेज से, अपने ज्ञान से, अपने खुद के कर्म से आप इसको जितना बेहतर करेंगे उतना अच्छा रहेगा। क्योंकि राहु छठे में बैठेगा तो द्वादश को देखेगा, केतु द्वादश में बैठेगा तो छठे को भी देखेगा और अष्टम को भी दृष्टि देगा। यानी ग्रह जहाँ बैठा है और जहाँ देख रहा है वह सभी स्थान अच्छे नहीं हैं। अगर राहु केतु से संबंधित दशा अंतर्दशा आपको है तो निश्चित ये कॉम्बिनेशन हेल्थ इश्यूज दे देगा, कष्ट देगा, काया कष्ट देगा, डॉक्टरी उपचार में रखेगा, हॉस्पिटलाइजेशन भी करा सकता है। तो इसका आपको विशेष रूप से देना होगा ध्यान। तो ये तो थी एक प्लेनेटरी पोजीशंस के आपके लिए कॉम्बिनेशन किस प्रकार के ग्रहों के चल रहे हैं। अब हम बात करेंगे उपायों की कि इस वर्ष उपायों के लिए क्या करना चाहिए, कि कैसे आपको बचना चाहिए। देखिए, सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, सबसे पहली चिंता मुझे राहु केतु से संबंधित निकल के आई है। मैंने अभी तक जितने भी कॉम्बिनेशंस देखे उसमें कोई भी प्लेनेटरी पोजीशंस आपके लिए नुकसानदायक नहीं, लेकिन राहु केतु ने नुकसान दर्शाया, जिसके लिए सबसे पहला उपाय हनुमान जी की शरण में जाना अनिवार्य है। चाहे आप हनुमान चालीसा करें, हनुमान अष्टक करें, बजरंग बाण करें, सुंदरकांड करें, राम रक्षा स्तोत्र करें, जो सुविधा से लगे वो आप जरूर करें रोजाना। देवी कवच का पाठ करें।
माता रानी की शरण में जाएं, देवी कवच दुर्गा सप्तशती से पढ़ें और संकट नाशन गणेश स्तोत्र का पाठ भी अवश्य करें। ये तीन पाठ करें बस। इन तीन पूजाओं को आपको निरंतरता में रखना है, खास तौर पे कब? जब 12 अप्रैल 2022 आपके जीवन में आ जाए, क्योंकि तब से ही राहु केतु का राशि परिवर्तन हो जाएगा। पूजा करेंगे तो प्लेनेट के बैड इफेक्ट्स में कमी आएगी, वह आपको ब्लेसिंग्स देगा, या आप उससे माफ़ी मांगेंगे कि भाई मेरे को आप माफ़ कीजिए, मुझसे कोई भी गलती किसी भी प्रकार की हुई है क्षमा कीजिए और मुझे स्वस्थ रखिए, मेरे जीवन में सुख शांति बनाए रखिए। तो ये था मेरा आज का विषय कि प्लेनेटरी पोजीशंस वर्ष 2022 में वृश्चिक राशि वालों के लिए कैसी रहने वाली है, उसके बारे में हमने यहाँ विस्तृत रूप से चर्चा की है। फिर से नए विषय के साथ आपके सामने हाजिर होऊंगा मैं, तब तक के लिए बने रहिएगा मेरे साथ। जय श्री राम।